Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. तो कैसे हो यार, आज बहुत डेंजरस जा रहे हैं अपने मैच। आपको कल ही बोल दिया था ऐसा वीकेंड बनाऊंगा ना, याद रखोगे, मतलब इवनली सारे मैच जितवाने की प्रैक्टिस है अपनी। बाकी देखते हैं क्या रहता है। तो बात करूं, ये जो मैच होने वाला है लीड्स वर्सेस एस्टन विला के बीच, बहुत ही ज़्यादा डेंजरस टीम देने की कोशिश करूँगा, मीन्स कि आप जीत सकें। तो बात करूँ इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ dream11 teams. Group का नाम देख लो और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगा। और अगर किसी अनदर फेक ग्रुप में जुड़े हो मेरे नाम के तो निकल जाओ, क्योंकि यही मेरा इकलौता ग्रुप है 3.7 के मेंबर्स वाला दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों आगे। बात करूँ अगर मैं इस मैच की, तो लीड्स वर्सेस एस्टन विला, इन दोनों टीम्स के बीच पहले भी एक मैच हो चुका है जिसमें कि दोनों की परफॉर्मेंस अच्छी रही थी, बट लीड्स की थोड़ी ज़्यादा अच्छी थी। तो लीड्स टीम शुरुआती तौर में प्रीमियर लीग में फर्स्ट पे भी रही है, बट काफ़ी मैचेस हारने के बाद इनको डाउन आना पड़ा। जैसे कि देखो, दिन दिन अच्छे भी होते हैं तो बुरे। अब मैनचेस्टर सिटी के दिन बहुत अच्छे हैं, मैनचेस्टर सिटी इवनली हर मैच कभी तो ड्रॉ होता है कभी जीतती है। मतलब मैं मैनचेस्टर सिटी का रिकॉर्ड देख के दंग रह गया कि भाई ये क्या है, इवनली सारे विनिंग स्ट्रीक पाँच दस पंद्रह, मतलब हैरान। बट बात करते हैं आज के मैच की, तो मैं बात करूँ एस्टन विला वर्सेस लीड्स की, तो इसमें जो एक प्लेयर आप देख रहे होंगे गोलकीपर ई मार्टिनेज। ई मार्टिनेज की क्लीन शीट लगे या ना लगे, इसको क्लीन शीट के पॉइंट्स मिले या ना मिले, पर ये प्लेयर ऐसा है बिना क्लीन शीट के दस से आठ से दस गोल सेव करने की इसके अंदर क्षमता है, जिसमें ये एक मैच के अंदर साठ सत्तर पॉइंट देने की क्षमता रखता है। साठ सत्तर किसी भी टीम के आगे अगर गोल करने की ओपोनेंट टीम कोशिश करती है तो। बात करूंगा डिफेंडर की, एम कैश, तो एम कैश को मैं यहाँ से लेने वाला हूँ। तो एम कैश के अंदर यहाँ पे आपको ना एक चीज़ क्या देखने को मिलती है, इवनली इन दोनों टीम्स के बीच एक मैच हुआ था जिसमें कि चौबीस अक्टूबर का वो मैच था, मतलब पाँच महीने पहले। पाँच महीने पहले जो मैच हुआ जिसमें कि ये जो प्लेयर है लीड्स के खिलाफ फ्लॉप हो गया था, क्योंकि लीड्स टीम बहुत पिछले मैचेस में स्ट्रॉन्ग रही है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग शुरुआती तौर में। तो आप देख सकते हो इन्होंने तीन गोल कंसीडेड करवा दिए थे ओपोनेंट टीम के, तो एम कैश थोड़ा लो हुआ, बट कोई बात नहीं, अब परफॉर्मेंस में दोनों की बहुत बदलाव हुआ है। आगे से बात करूँ एम टारगेट की, टारगेट भी बहुत बढ़िया है, टारगेट जैसा नाम वैसा काम, मतलब ये बहुत बढ़िया असिस्ट करता है यार। इसकी असिस्ट देखा करो बिल्कुल एक्यूरेट, मतलब अगर ये बंदा किसी बढ़िया टीम में होना जैसे कि जुवेंटस वगैरह, तो जो बाकी के प्लेयर्स हैं जैसे कि रोनाल्डो, पी डिबाला, तो उनको बड़ी मदद मिलेगी। मतलब आप मेरे कहने का मतलब समझो कि डिफेंडिंग बहुत तगड़ी है इस प्लेयर की। आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, एल एलियंग। एल एलियंग यहाँ से आपको बहुत ज़बरदस्त प्लेयर मिलता है। साउथहैम्पटन के साथ इनका पिछला मैच हुआ था, जबकि साउथहैम्पटन को इन्होंने क्लीन शीट से हराया था, मतलब साउथहैम्पटन टीम की क्लीन शीट नहीं लग पाई थी, ये ये क्लीन शीट से जीते थे, बहुत बड़ी बात है लीड्स के लिए। और एल कूपर की बात करूं, Cooper is also in form, बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में है इनके प्लेयर। बात करूंगा मिडफील्डर की, यहाँ से लूँगा पहला प्लेयर जिसका नाम है जैक ग्रिलिश। जैक ग्रिलिश शुरुआती मैचेस में डेंजरस खेलता था, लेकिन अब बिल्कुल फ्लॉप, मतलब देखा जाए तो एस्टन विला कोई गोल नहीं कर पा रही, उस कारण इनकी टीम फ्लॉप जा रही है। तो मेरे को लग रहा है जब अगर कोई एक प्लेयर ने भी शुरुआत कर दी ना भाई, अगर गोल पे गोल करने की, तो एस्टन विला को टॉप पे जाने से, टॉप फाइव में जाने से कोई नहीं रोक पाएगा।
आगे से बात करूँ रफीना की, Raphinha is the good choice for captain, क्योंकि पिछले मैच में भी इसने साउथहैम्पटन को लास्ट मिनट्स में गोल मारा था। जो और इसके अंदर एक और खासियत क्या है, पहले ये कभी खेलता था साठ मिनट सत्तर minute, but now he can play ninety minutes proper full time. और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जिसका नाम है एस दलास। ये प्लेयर को मेरे को मजबूरी में लेना पड़ा। ये पहले डिफेंडर हुआ करता था, डिफेंडिंग को छोड़ के इसको मिडफील्डिंग में डाल दिया और अदला बदली कर दी, तो जिस कारण एस दलास अब खेलेगा मिडल मिडफील्डिंग। रफीना के बाद यही होगा, मतलब रफीना खेलेगा लेफ्ट हैंड साइड मिडफील्डिंग और ये मिडल मिडफील्डिंग बराबर की टक्कर है। बात करूं स्ट्रेट फॉरवर्ड की, ओ ओ वैटकिंस को लूँगा। ओ वैटकिंस भी बहुत अच्छी फॉर्म में है, एक आधा गोल तो कर ही सकते हैं, मतलब इतनी बुरी टीम भी नहीं है यार, मतलब एक आधा गोल तो करना ही चाहिए। मैं आपको साफ बताऊँ, क्योंकि एस्टन विला का मैंने देखा है, मैं देखो मैं मेरे को जितना एक्सपीरियंस है, हर बार एस्टन विला के टीम्स बनाई है मैंने, जितने मैचेस हुए हैं मैं नाइट तक इनकी टीम्स बनाई है, जितने भी मैच होते हैं दो दो तीन तीन बजे तक, तो ये एक्सपीरियंस बोल रहा है मेरा कि मेरे हिसाब से एस्टन विला को एक गोल तो करना ही चाहिए, जैसे मर्जी करो। पी बैमफोर्ड की बात करूँ, बैमफोर्ड को यहाँ से ले रहा हूँ क्योंकि बैमफोर्ड जैसा प्लेयर तो आपको ढूंढने पर भी नहीं मिलने वाला, इतना ज़बरदस्त कैप्टन चॉइस है। और बी ट्रॉर की बात करूँ, बी ट्रॉर क्या है, अनएक्सपेक्टेड गोल्स, मतलब देखो मैं ट्रॉर की जगह चाहता तो नीचे से ले, सक-, ले सकता था टी रॉबर्ट्स को, बट रॉबर्ट्स को लेने का मन नहीं किया क्योंकि ऐसा है कि जो टीम लो हो उनके स्ट्रेट फॉरवर्ड ज़्यादा चलती हैं। आगे से बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, कैप्टन रहेगा Bamford and vice captain O Watkins. Raphinha safe option है, मैं फिर कह रहा हूँ, if you want to go safe then go with Raphinha, but I am taking risk, तो मैं ओ वैटकिंस के साथ जाऊँगा। तो मिलता हूँ गाइस अगली वीडियो में, बाय बाय।